Hello everyone, क्या आपके बच्चे को potty करने हैं बहुत difficulty होती है? या फिर बहुत hard potty करता है? या फिर वो normal frequency से बहुत कम frequency में potty करता है? तो आपके बच्चे को constipation हो सकता है? अगर यह signs 4 चार पीक यानिकी एक मेने से जाधा के हैं? तो उसको significant constipation है? कैसे बता चलेगा कि हमारे बच्चे वे constipation है की नहीं अगर आपका बच्चा बहुत ही painful पॉटी करता है या फिर उसको कई बार non-specific abdominal pain या discomfort रहता है कई बार बच्चे पॉटी को hold करने का try करते हैं जैसे की cross lake करके खड़े हो जाना घर के किसी corner में जाके curtain के पीछे छुप जाना या फिर कोई table या chair को पकड़के forward band होना कई बारों के चड़ी में या पैंट में liquid potty हो जाती है बहुत ज्यादा amount में potty pass करते हैं और pellet like potty pass करते हैं बहुत ज्यादा गैस होती है फूख कम हो जाती है यह सारे science conservation के है